A very warm good morning to all of you. और आज है 20 January 2021। तो चलिए देखते हैं आज का current affairs. और जी हाँ, ये वीडियो बनाया गया है the Hindu, PIB और बहुत सारे न्यूज़पेपर और न्यूज़ चैनल को फॉलो करते हुए। तो यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs हैं। इस वीडियो में है 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और एक है क्वेश्चन ऑफ the day. तो चलिए देखते हैं पहले कल का question of the day. 19 January का क्वेश्चन ऑफ the day है, recently a campaign called Saksham is related to. अभी हाल में एक सक्षम कैंपेन स्टार्ट किया गया, ये किससे रिलेटेड है? तो इसका आंसर है option number B, fossil fuel. जी हाँ, ये फॉसिल फ्यूल से रिलेटेड है। आपको याद आ जाएगा, मैंने ये डिस्कशन किया था इस पिक को देखकर। मैंने आपको बताया था कि सक्षम अभियान स्टार्ट किया गया है to broad awareness about green energy. और ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है? मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम यानी कि धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें बताया गया है कि किस तरह से हमें बायोफ्यूल की तरफ मूव करना चाहिए और फॉसिल फ्यूल का इस्तेमाल कम करना चाहिए। चलिए देखते हैं आज का न्यूज़ ऑफ the day. देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि पार्लियामेंट में अब सब्सिडी हटाई जा रही है कैंटीन से, और पार्लियामेंट कैंटीन जो है उसमें अब सब्सिडी नहीं दी जाएगी। और इससे क्या होगा, तो इससे अबाउट 8 करोड़ रुपीस का बेनिफिट होगा। साथ में ये भी चेंजेस किए जा रहे हैं कि पहले कैंटीन चलाया जाता था नॉर्दर्न रेलवे के द्वारा, अब उसे बदलकर टूरिज्म कॉरपोरेशन के द्वारा चलाया जाएगा। चलिए देखते हैं आज का multiple choice questions. Question number 1, what is the theme of World economic forum Davos agenda 2021? जी हाँ, अभी हाल में होने वाला है world economic forum Davos agenda 2021। तो आप मुझे ये बताइए कि इसका थीम क्या है? और इसका थीम है option number D, a crucial year to rebuild trust. बहुत ही इंपॉर्टेंट थीम है, ट्रस्ट को रीबिल्ड करना है क्योंकि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है तो बहुत सारे वर्ल्ड में इकोनॉमिक सिचुएशन गड़बड़ाए हैं। वर्ल्ड डेवोस मीट जो है वो होने वाला है 25 से 29 जनवरी, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मीट है, इसमें वर्ल्ड लीडर्स जैसे हमारे प्रधानमंत्री और बहुत सारे मिनिस्टर्स मीट करेंगे। याद रखिएगा ये जो मीट होने वाला है ये इम्पॉर्टेंट तो है ही, साथ में एक एनुअल मीट भी होने वाला है डब्ल्यू ई एफ का। ये कब होने वाला है? ये होने वाला है 25 मई से लेके 28 मई 2021 तक, ठीक है। और ये जो एनुअल मीटिंग होने वाला है ना डब्ल्यू ई एफ का, जो मैंने आपको बताया मई में, ये होने वाला है सिंगापुर में। ये पहली बार है कि ये सिंगापुर में होने वाला है, नहीं तो हमेशा ये स्विट्ज़रलैंड में होता था, क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है तो इसे शिफ्ट किया गया है मई में सिंगापुर में।
डब्ल्यू ई एफ के बारे में थोड़ी सी जानकारी हासिल करते हैं। डब्ल्यू ई एफ एक्चुअली एक इंटरनेशनल एन जी ओ है जो कि बना था 1971 में। ये जिनेवा बेस्ड स्विट्ज़रलैंड में इसका हेडक्वार्टर है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा 2020 में इसने किया था 50 years celebration. Okay, question number 2 काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। When we will celebrate the Parakaram Divas? Parakram Divas हम कब सेलिब्रेट करने वाले हैं? तो इसका आंसर है option number C, 23 January. 23 January जाना जाता है birth anniversary of Subhash Chandra Bose और उसी दिन हम लोग सेलिब्रेट करने वाले हैं Parakaram divas. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्योंकि कलकत्ता में जाने वाले हमारे प्राइम मिनिस्टर और वहाँ ये सेलिब्रेशन होने वाला है। Question number 3, who will be the first women fighter pilot participate in Republic Day 2021? तो फर्स्ट वुमेन पायलट कौन है जो पार्टिसिपेट करने वाली हैं अभी हाल में रिपब्लिक डे 2021 में? तो वो है, जी हाँ, इसका आंसर है option number C, Bhavna Kanth. Bhavna Kanth Bihar से बिलोंग करती हैं और ये फ्लाइट लेफ्टिनेंट है। और कुछ हाईलाइट देखते हैं। ये फर्स्ट वीमेन है फाइटर पायलट की जो क्वालिफाई की थी कॉम्बैट मिशन। उसके अलावा इन्होंने मिग 21 बिसोन एयरक्राफ्ट को भी उड़ाया था, ठीक है। और अभी ये हाल में राजस्थान में अपॉइंटेड है, तो याद रखिएगा इनका नाम है Bhavna Kanth. Question number 4, agro brain drain term is given by. जिस तरह के माहौल है अभी और फार्मर जिस तरह से you know revolt कर रहे हैं और प्रशासन और फार्मर के बीच में डिस्कशन चल रहा है, तो ऐसे में हमारे एक लीडर ने एक वर्ड दिया है एग्रो ब्रेन ड्रेन। ये किसने दिया है? तो इसका आंसर है option number C, Venkaiah Naidu. जी हाँ, वेंकैया नायडू ने अभी हाल में एक मीट में ये टर्म दिया है। अभी सेलिब्रेशन हुआ है India agriculture toward 2030 national agenda programme, जिसमें वेंकैया नायडू ने ये वर्ड बोला कि इंडिया में जो फार्मर्स है ना, उनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है और उनको वेलफेयर करने की आवश्यकता है, और साथ में फार्मर को भी समझना चाहिए और ये जो एग्रो ब्रेन ड्रेन हो रहा है उसको रोकना चाहिए, ठीक है। और ये जो समिट है ये ऑर्गेनाइज़ किया गया है नीति आयोग के द्वारा और इसी में उन्होंने ये बात कही। इस समिट के कुछ हाइलाइट्स हैं, उसको देख लेते हैं। इसमें ये बताया गया है कि किस तरह से हम लोग एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं और हमारा टारगेट है 330 टन बाय 2024। वेंकैया नायडू ने फोकस किया है ऑर्गेनिक फार्मिंग पे। उन्होंने बोला कि ऑर्गेनिक फार्मिंग बहुत ही अच्छी तरीके से किया जाएगा तो उत्पादन बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है।
Question number five, who has launch the Pm kaushal vikas yojana 3.0? तो इसे लॉन्च करने वाले हैं M N Pandey. M N Pandey कौन है? स्किल एंड डेवलपमेंट मिनिस्टर, इसलिए ये न्यूज़ काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है। प्राइम मिनिस्टर कौशल विकास योजना 3.0। Question number 6, India make history by defeating Australia in final test. ये तो आपको पता चल ही गया होगा कि इंडिया जीत गया है। जी हाँ, और हरा दिया है ऑस्ट्रेलिया को, और कहाँ? उन्हीं के ज़मीन पे। तो आपको बताना है किस स्टेडियम में। जी हाँ, इंडिया हरा दिया है ऑस्ट्रेलिया को उन्हीं के ज़मीन पे, कहाँ? तो इसका आंसर है option number D, Gabba. Gabba playground में हरा दिया है फाइनल टेस्ट में। और साथ में Border Gavaskar trophy दी जाती है ऋषभ पंत को। काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। जनरली मैं स्पोर्ट न्यूज़ नहीं कवर करती हूँ, लेकिन जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको ज़रूर कवर करती हूँ। तो याद रखिएगा, Border Gavaskar trophy जीती गई है ऋषभ पंत के द्वारा। Question number 7, which state has celebrate as Kokborok day? Kokborok day अभी इस हाल में सेलिब्रेट किया गया है, आपको बताना है कौन से स्टेट ने इसे सेलिब्रेट किया है। तो इसे सेलिब्रेट किया है त्रिपुरा ने। जी हाँ, मैप यहाँ पे आप देख रहे हो, त्रिपुरा ने ये सेलिब्रेट किया है। ये कोको बोराक डे सेलिब्रेट किया जाता है। कोको बोराक क्या है? एक भाषा है, ओके, लैंग्वेज है। ये ऑफिशियल लैंग्वेज है त्रिपुरा की, याद रखिएगा। कोको बोराक, कोको मतलब होता है भाषा और बोराक मतलब लोग, यानी जो लोग बोलते हैं। तो वहाँ का त्रिपुरा का ये लैंग्वेज है और इसी के लिए एक डे सेलिब्रेट की जाती है। कब की गई है डे सेलिब्रेशन? तो 19 जनवरी को ये डे सेलिब्रेट किया गया है। Question number 8, recently exercise desert knight 21 is conducted between India and, अभी हाल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज हुआ है, ये एयर एक्सरसाइज है जिसका नाम है डेजर्ट नाइट 21, ओके, और ये डेजर्ट में ही हुआ है, बताती हूँ कहाँ हुआ है। डेजर्ट नाइट 21 एक्सरसाइज हुआ है इंडिया और, और ऑप्शन नंबर सी फ्रांस। जी हाँ, इंडिया और फ्रांस के बीच में एक्सरसाइज हुआ है डेजर्ट नाइट 21, काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और ये हुआ है जोधपुर राजस्थान में, डेजर्ट में हुआ है ना, तो डेजर्ट नाइट एक्सरसाइज, और जोधपुर में ये एक्सरसाइज कंडक्ट किया गया है। देखिए इंडिया और फ्रांस का जो ये एक्सरसाइज है काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि फ्रांस यहाँ पे ला रहा है अपना राफेल और इंडिया भी उतार रहा है यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट राफेल और मिराज 2000 सू थर्टी एम के आई। तो याद रखिएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंडिया और फ्रांस के बीच में बहुत सारे एक्सरसाइज होते हैं, जैसे कि आर्मी एक्सरसाइज की नाम ली जाए तो Shakti, naval exercise Varun, air exercise Garud. अच्छा मुझे बताइए स्काई रोज, स्काई रोज एक्सरसाइज के बारे में मैंने आपको बताया था, ये कहाँ हुआ है?
क्वेश्चन नंबर नाइन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, V Shanta passed away was a renowned. V Shanta अभी हाल में उनका डेथ हो गया है, वो कौन है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, डॉक्टर। जी हाँ, ये ऑन्कोलॉजिस्ट है। ऑन्कोलॉजिस्ट कौन होता है वो देखते हैं। देखिए, ऑन्कोलॉजिस्ट जो कैंसर डॉक्टर होते हैं उनको ऑन्कोलॉजिस्ट कहते हैं। इन्होंने कैंसर का इलाज कर किया था और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डॉक्टर है। ये तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं, ठीक है, बी शांता, और इनको पद्म विभूषण भी दिया गया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ बनता है। Question number ten, 51 international film festival life time achievement award goes to. अभी हाल में 51 I F F I मैंने बताया था आपको गोवा में हुआ है, तो ये जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है ये किसे दिया गया है? तो इसका आंसर है option number C, Vittorio Storaro. अब ये कौन है, इनके बारे में थोड़ा देखते हैं। देखिए, विटोरिया स्टोरारो जो हैं ये ये इटालियन सिनेमाटोग्राफर हैं। और याद रखिएगा यहाँ पे एक और नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है विश्वजीत चैटर्जी, जिनको दिया गया है personality of the year award. और विश्वजीत चैटर्जी आप जानते भी होंगे, काफ़ी रिनाउंड फेस है, ये हिंदी और बंगाली फिल्म स्टार हैं, इनको सब लोग जानते हैं, ये नाम है इनका विश्वजीत चैटर्जी। चलिए देखते हैं आज का question of the day. Sixteenth N D R F raising day is celebrated on national disaster relief fund raising day celebrate किया जाता है, आपको बताना है कब। इसका आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपने नहीं किया है। Thank you.